दोस्तों, प्यारे बच्चों, नमस्ते। आज हम कक्षा 10 के एनसीईआरटी के विज्ञान की किताब से अध्याय दो, अम्ल क्षारक एवं लवण के अंतर्गत क्वेश्चन नंबर एक करने जा रहे हैं। सबसे पहले हम प्रश्न को पढ़ेंगे, उसके बाद समझेंगे, उसके बाद हल करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर हमारा एक क्या कह रहा है, आपके पास दो बिलियन ए एवं बी है। बिलियन ए के पीएच मान छः है एवं बिलियन बी का पीएच मान आठ है। किस बिलियन में हाइड्रोजन आयन की सांद्रता अधिक है? इसमें से कौन अम्लीय है तथा कौन क्षारीय? तो हमारा प्रश्न क्या कह रहा है, आपके पास दो बिलियन है। तो इसको हम प्रश्न को सबसे पहले समझेंगे। हमारे पास दो बिलियन है, एक बिलियन ए है, एक बिलियन क्या है, ए है, और दूसरा बिलियन क्या है, बी है। ये दो बिलियन दिया गया है, तो हम इस बिलियन को एक पात्र बनाएंगे, एक बीकर बनाएंगे। यदि हमारे पास एक बीकर है, दो बीकर है, एक में A बिलियन है और दूसरे में कौन सा बिलियन है, B बिलियन है। इस तरह से बीकर Aऔर ये बीकर हमारा बी, इसका हम क्या बनाएंगे, चित्र बनाएंगे और बिलियन को भी बनाएंगे, जिससे अच्छे से हम बात को समझ सके। तो हमारे पास दो बिलियन है, Aऔर B। अब क्या कह रहा है, बिलियन ए, ये हमारा बिलियन ए हो गया और इसके अंदर ये क्या है, बिलियन भरा हुआ है, कोई भी बिलियन है ये है और ये बिलियन बी है। चित्र बनाने से बात अच्छे समझ में आती है। तो ये बिलियन बी है। ए का पीएच मान दिया गया है, ए का पीएच मान दिया गया छः, पीएच मान कितना दिया गया है, छः, छः दिया गया है। और बी का पीएच मान दिया गया है आठ, इसका दिया गया है पीएच मान, पीएच मान दिया गया आठ, ये हमको दिया गया है। प्रश्न क्या कह रहा है, किस बिलियन में हाइड्रोजन आयन की सांद्रता अधिक होगी? तो पहला प्रश्न है, किस बिलियन में हाइड्रोजन आयन की सांद्रता अधिक होगी, ये हमारा पहला प्रश्न है। और दूसरा इसमें कह रहा है, इनमें से कौन अम्लीय है तथा कौन क्षारीय है। अब इनमें से कौन अम्लीय है और कौन क्षारीय है, इसका भी हमको पता लगाना है। तो ये दो प्रश्न है, दो प्रश्न को हमको समझना है। तो सबसे पहले हम समझेंगे प्रश्न को, एकदम सरल तरीके से समझने का प्रयास करेंगे। आपको दे रहा है अंक क्या दे रहा है, ए का पीएच मान छः है और बी का पीएच मान आठ है। तो इस तरह से अंकों के हिसाब से देखने में तो लग रहा है पीएच छः ये है और पीएच आठ ये है, यानी ये कम है ये ज़्यादा है। तो उत्तर क्या है, सरल भाषा में देखने से सिंपल तरीके से हम कह सकते हैं किस बिलियन में हाइड्रोजन आयन की सांद्रता अधिक है। तो सरल तरीके से कहा जा सकता है इसका पीएच आठ है तो इस B बिलियन का पीएच मान ज़्यादा है, देखने से ऐसा लग रहा है तो इसकी सांद्रता अधिक होगी।
और पीएच मान A बिलियन का कम है, इसकी सांद्रता कम होगी। देखने से तो ऐसे सिंपल लग रहा है, यदि इस तरह से सिंपल होता तो एक प्रश्न ना बनता, इस इस तरह का प्रश्न नहीं बनता। यानी देखने में सिंपल है लेकिन इस तरह का ये सिंपल है नहीं। तो ये इसमें A बिलियन की सांद्रता क्या है, छः है और B बिलियन की आठ है। देखने में तो बी की सांद्रता लग रही है, क्या है, बी अधिक सांद्र लग रहा है, लेकिन ऐसा नहीं, ऐसा क्यों नहीं है, इसको जो है इस तरह से हम समझेंगे। जिस तरह से हम दूध होता है, यदि क्या है, दूध है, एक लीटर का दूध का बर्तन है, यदि कोई जानवर एक लीटर दूध देता है, कितना लीटर दूध देता है, एक लीटर, एक लीटर या कुछ भी मात्रा में इतना दूध देता है, एक लीटर दूध देता है। अब हमारे पास क्या है, इस इस दूध में क्या कर दें हम, पानी मिला दें, एक लीटर और पानी मिला दें तो दो लीटर दूध हो गया। इसमें क्या मिला दिया जाए, ये पानी मिला दिया जाए और, और क्या कर दिया जाए, इसी में और पानी मिला दिया जाए तो तीन लीटर हो जाएगा। कितना हो जाएगा, तीन लीटर। ये दूध की मात्रा क्या हो रही है, मात्रा बढ़ रही है, लेकिन देखने में दूध की मात्रा बढ़ रही है, लेकिन क्या ऐसा हो रहा है, एक लीटर भैंस ने या किसी जानवर ने, ऊँट ने या किसी जानवर ने एक लीटर दूध दिया, बकरी का दूध है, भैंस का दूध है, कोई भी दूध हो, एक लीटर दूध उसके थन से निकला है, उसके जानवर से निकला है, और इसमें पानी बढ़ा देने से क्या दूध की मात्रा बढ़ जा रही है? दूध दूध क्या है, उतना ही है, दूध की मात्रा क्या है, उतना ही है, लेकिन ऐसा क्या हो रहा, पानी बढ़ा देने से, पानी बढ़ा देने से क्या हो, दूध की मात्रा तो उतनी है, लेकिन ये मात्रा देखने में केवल बढ़ रहा है। तो ठीक ऐसे ही ये है, ये क्या है, इस तरह जिस तरह से दूध हमारा बढ़ता जाता है लेकिन दूध की मात्रा नहीं बढ़ती है। यदि क्या है, इस दूध में क्या है, पानी केवल बढ़ गया, इसमें क्या बन बढ़ गया, एच टू ओ इसमें और बढ़ गया, एच टू ओ इसमें और बढ़ गया, कितना बढ़ा, इसमें एक लीटर बढ़ा, इसमें दो लीटर बढ़ गया, पानी बढ़ा है, दूध तो हमारा उतना ही था। तो कहने का मतलब पानी बढ़ने से दूध की मात्रा नहीं बढ़ती है। ठीक इसी प्रकार से हमको इसी बात को विज्ञान के भाषा को हमको गणित की भाषा में समझना है कि ये जो हमारा आठ दिख रहा है, देखने में तो आठ बड़ा अंक है, लेकिन इस तरह से हम इसको समझेंगे, दूध में पानी मिलाने के हिसाब से समझेंगे, यानी इसको इस तरह से भी समझ सकते हैं, भिन्नात्मक मान से भी समझ सकते हैं। एक बटे दो और एक बटे तीन कौन सा बड़ा है? तो देखने में तो लग रहा है एक बटे तीन बड़ा है, किसी कोई पूछे कि एक बटे दो बड़ा है कि एक बटे तीन बड़ा है, तो देखने में क्या लगेगा, एक बटे तीन बड़ा है, लेकिन ऐसा नहीं है, एक बटे दो बड़ा होता है एक बटे तीन से। एक बटे तीन से क्या है, एक बटे दो बड़ा है। कैसे बड़ा, इसको भी हम हल करके चेक कर सकते हैं गणित की भाषा में।
भिन्न को बड़ा छोटा करने के लिए हर बराबर करना पड़ता, हर क्या करना, तो यहाँ क्या होगा, इसका लघुत्तम छः हो जाएगा, इसका लघुत्तम छः हो जाएगा तो तीन से यहाँ गुणा होगा और दो से इधर गुणा होगा, तो हो जाएगा तीन बटे छः और ये और ये हमारा एक बटे तीन हो जाएगा दो बटे छः, तो ये दो बटे एक बटे एक बटे दो, ये हो गया तीन बटे छः, और ये दे अंक यानी हर जब बराबर होगा तो क्या है, एक बटे ये क्या है, एक बटे दो है और एक बटे ये तीन है, तो एक बटे तीन इस तरह से छोटा होता है, एक बटे दो बड़ा होता है। तो ठीक इसी तरह से भिन्नात्मक मान है, ये पीएच मान भिन्नात्मक मान है, इसी कारण से बच्चों को बार बार भूलता है। यदि आप भिन्ना इस तरह से समझ जाएंगे, आपको कभी भी हाई स्कूल की परीक्षा में, इंटर की परीक्षा में कहीं भी पीएच का मान पूछा जाएगा तो आपको समझने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी। आपको यह समझना है ये पीएच का मान क्या होता है, ये कैसा होता है, भिन्नात्मक होता है। कैसा होता है, भिन्न की तरह होता है। जिस तरह से हमारा भिन्नात्मक मान होता है वैसे पीएच का मान होता है। दूसरी तरह से समझ सकते हैं, जैसे दूध में पानी मिलाया जाता है, दूध में पानी मिलाने से दूध की मात्रा नहीं बढ़ती है, पानी की मात्रा बढ़ती है। ठीक इसी प्रकार जो पीएच मान ज़्यादा होने से उसके आयन की सांद्रता ज़्यादा नहीं होती है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि, और इसको और भाषा में समझना है, इसके लिए एक स्केल होता है, पीएच स्केल भी हमको जानना है। क्या होता है पीएच पैमाना, पीएच स्केल, स्केल पीएच स्केल के माध्यम से हमको समझना है और पीएच स्केल से ही हम पीएच का मान यानी हाइड्रोजन आयन की सांद्रता का पता लगाते हैं। स्केल का मतलब होता है पटरी। जिस तरह से आपके ज्योमेट्री बॉक्स में पटरी होती, स्केल होती है, जिस तरह आपकी ज्योमेट्री बॉक्स में ऐसे स्केल होती है, ठीक इसी तरह से स्केल आती है। कैसा स्केल आता है, पीएच स्केल आता है। तो पीएच स्केल में क्या होता है, यहाँ जीरो होता है, फिर यहाँ एक होता है, इस तरह से जैसे हमारी स्केल होती है, इसमें रंगीन पट्टी होती है। इसमें क्या होती है, ये कलर पट्टी होती है। क्या होती है, रंगीन, रंगीन पट्टी होती है, रंगीन पट्टी होती है। पी, पीएच स्केल, स्केल ये पीएच स्केल आप खरीद के ला सकते हैं। एक यहाँ लिखा होता है, पहले जीरो, फिर एक, यहाँ फिर दो, फिर यहाँ तीन, फिर यहाँ चार, फिर पाँच, फिर छः, फिर सात, फिर आठ, फिर नौ, इस तरह से चौदह, चौदह, चौदह अंक का ये पीएच स्केल होता है। तो इस तरह से हम बढ़ा सकते हैं, पाँच हो गया, छः, सात, आठ, नौ, दस, ये हमारा ग्यारह, ग्यारह, बारह, तेरह, ये चौदह हो जाएगा। ये हमारा ग्यारह, ये बारह, ये तेरह, ये चौदह। इस तरह से चौदह नंबर का स्केल होता है। इसे पीएच स्केल कहते हैं। ये अलग अलग रंग की पट्टी होती है। तो इस तरह से इस स्केल को हम खरीद सकते हैं और इस स्केल के हिसाब से हम पीएच मान को समझ सकते हैं। तो इसमें हमको थोड़ी सी बातें याद रखना है और समझना है। यानी पीएच, जो पीएच का वैल्यू होगा एच बराबर सेवन, यानी इस पे होगा, इस पर, इस स्थान पे होगा पीएच का मान, तो क्या होगा? उदासीन। विलयन क्या होगा? उदासीन होगा। इसको हमको समझना है, उदासीन। और यदि पीएच का मान जीरो से लेके ये छः के बीच में होगा, यहाँ तक होगा, तो अम्लीय होगा। क्या होगा? अम्लीय विलयन होगा। और इधर सात, आठ से लेकर के सात से ऊपर, दशमलव से सात दशमलव एक, सात दशमलव दो, कुछ भी सात से ऊपर, आठ से लेकर के, आठ से लेकर के चौदह तक क्या होता है? क्षार, क्षारीय होता है। हम विलयन क्या होता है? क्षारक होता है या क्षारीय होता है। तो इस तरह से हमको ये समझना है, याद रखना है। तो आसानी से आप समझ भी गए हैं, याद भी रखेंगे। तो ये हमारा पीएच का मान क्या है? पीएच का मान ये छः है। तो हाइड्रोजन आयन की सांद्रता, तो पीएच का मान क्या है? छः है। तो हाइड्रोजन आयन की सांद्रता किसमें अधिक होगी? अब पूछ रहा किसमें अधिक होगी? जिसमें हाइड्रोजन आयन की सांद्रता का मतलब है हाइड्रोजन आयन क्या होंगे? पास पास होते हैं। तो ये जिसका पीएच मान कम होता है वो क्या होता है? अम्लीय होता है, यानी उसके हाइड्रोजन आयन की संख्या ज़्यादा होती है और अम्लीय विलयन होता है, और कहने का मतलब उसकी सांद्रता भी ज़्यादा हो। सांद्रता ज़्यादा होने का मतलब इसके अणु पास पास होते हैं। इसमें क्या होंगे? अणु दूर होंगे, दूर दूर होते हैं। जिसमें पीएच मान कम होता है उसमें हाइड्रोजन अणु के अणु दूर दूर होते हैं। तो इस तरह से हम उत्तर लिख सकते हैं कि ये पीएच मान क्या है? छः से पीएच मान क्या है? ये छः पीएच मान, पीएच मान क्या है? ये छः सात से कम है। ये छः क्या है? सात से कम है। और इसका पीएच मान A बिलियन का, इस तरह से हम अलग अलग बिलियन को समझेंगे। A बिलियन का पीएच मान क्या है? A बिलियन का पीएच मान सात से कम है, सात से कम है। और ये B बिलियन का पीएच मान सात से क्या है? B बिलियन का पीएच मान क्या है? सात से अधिक है। ये सात से अधिक है, सात से अधिक है। तो ये बिलियन क्या है? अम्लीय है। इस तरह हम लिख सकते हैं अम्लीय है। और ये हमारा बिलियन क्या है? क्षारीय है, क्षारीय है। जिस जो बिलियन अम्लीय होगा उसमें हाइड्रोजन आयन की सांद्रता अधिक होगी। इस तरह इस तरह से हम कह सकते हैं A बिलियन क्या है? A बिलियन की सांद्रता अधिक है, A बिलियन की सांद्रता अधिक है, A बिलियन, A बिलियन की सांद्रता अधिक है, सांद्रता, सांद्रता अधिक है किसके मुकाबले? एक बी के मुकाबले, बी के मुकाबले A बिलियन की सांद्रता अधिक है। तो ये हमारा पहला उत्तर हो गया। अब दूसरा आंसर क्या कहेंगे, इसमें से कौन अम्लीय है कौन सा क्षारीय है? तो ए उत्तर देने के पहले ही हमने बी उत्तर दे चुके हैं। तो A बिलियन क्या है, अम्लीय है, और बी क्या है, क्षारीय है। ये दूसरा उत्तर हो गया। ये दूसरे प्रश्न का, पहले प्रश्न का उत्तर के साथ दूसरा प्रश्न का उत्तर हम पहले दे चुके हैं, इसलिए इसका उत्तर आपने समझ गया, समझ गए। दूसरे प्रश्न का उत्तर है ये बिलियन, A बिलियन अम्लीय है और बी क्षारीय है। ये हमारा बी प्रश्न का उत्तर हो गया, यानी दूसरे प्रश्न का उत्तर हो गया। तो इस तरह से हमारा ये प्रश्न हो गया। आप उम्मीद है कि आप इस प्रश्न को अच्छे से समझ गए होंगे और एक ही बार समझेंगे, कभी नहीं भूलेंगे।